ज़े ज़े सिर्वाम दोस्तों, कैसे हो आपसे बारिश के मौसम में कुछ ज़रम खाने का मन हो तो ये नाश्था चटपट से बन कर तैयार हो जाता है तो इसके लिए सबसे पहले क्या करना है, सबसे पहले हमें यहां बेशन लेना है, और बेशन में हल्दी पाउडर, लाल मिट्स पाउडर, नमक, अजवाइन और जीरा, सबी चीजों को हम एड़ कर देंगे, एड़ करकर में यहां आलू को पतला स्लाइस में चिप्स जैसा कट कर लिया है, और उसको कोल में एड़ करकर गरम तेल में फ्रट पत से आलू को फ्राइ कर लेंगे, फ्रट पत से करीब तीन मेट में यह हमारा नास्ता बन करीब बन से तैयर हो जाता है, बार इसके चीजिम में खाने में बहुत बढ़िया लगता है, और चाय के साथ कड़ी भी सर्व कर सकते हो, मैंने यहाँ चाय के लिए बनाया है, तो कुरकुरा पकोडा हमारा बन कर तैयर हो गया है, तो मेरा वीडियो पसंद आए, तो मेरी चैनल को लाइक, शेर और सब्सक्राइब, चलिब कीज़ेगा दूस्तों मिलते हैं, नेक्स्ट वीडियो में त